नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं सौरभ कुमार सिंह श्योर Study में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा है आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं भारतीय राजव्यवस्था एवं संविधान, जो कि एग्जाम ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। पूरी लूसेंट का ये हम निचोड़ पढ़ने जा रहे हैं। मेरा दावा है कि इससे बाहर एग्जाम में कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। और टोटल हम लोग पढ़ने जा रहे हैं ग्यारह सौ पंचानवे M C Q question, total question भारतीय राजव्यवस्था एवं संविधान से ही रहेगा। और मेरे प्यारे दोस्त, एग्जाम से पहले आप यह टोटल क्वेश्चन को अच्छी तरह एक बार ज़रूर पढ़ के जाइएगा और एग्जाम देने के बाद आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपका एग्ज़ाम कैसे गया। तो चलिए हम बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं। भारतीय राजव्यवस्था तथा संविधान। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की रचना में निम्नलिखित में से किसने सर्वाधिक गंभीर प्रभाव छोड़ा था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस। चलिए सेकंड क्वेश्चन है, जुलाई उन्नीस सौ छियालीस में स्थापित संविधान सभा के सदस्यों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं था? तो इसका राइट आंसर होगा महात्मा गांधी। जी हाँ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, के एम मुंशी थे, अबुल कलाम आज़ाद जी थे। नेक्स्ट तीसरा नंबर क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, cabinet mission plan उन्नीस सौ छियालीस। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा Ganesh Vasudev Mavalankar, option number D. Next पांचवा क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा सर बी एन राव, अर्थात option number C. Six number question है, भारतीय संविधान अपनाया गया था कब? जी हाँ, अपनाया गया था छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ऑप्शन नंबर सी, और पारित किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास।
सेवन नंबर क्वेश्चन है, भारत का पहला उप प्रधानमंत्री कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा option number B Vallabh Bhai Patel. Eight number question है, निम्नलिखित में से भारतीय संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा option number A doctor Rajendra Prasad. Nine number question है, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था किस माध्यम से? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी संविधान सभा द्वारा। नेक्स्ट टेन नंबर क्वेश्चन है, हमारा राष्ट्रगान पहली बार कब और कहाँ गाया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता में। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था? जी हाँ, अभी जस्ट ही बताएं हम, 27 दिसंबर 1911 को राष्ट्रगान गाया गया था, जो कि ऑप्शन में नहीं है, तो इसीलिए इस क्वेश्चन को हम साइड रखते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत में निम्नलिखित में से कौन सी महिला किसी राज्य की पहली राज्यपाल थी? तो इसका राइट आंसर होगा option number A Shrimati Sarojini Naidu ji. तेरह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान लागू कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा 26 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट चौदह नंबर क्वेश्चन है, भारत में दल रहित लोकतंत्र का प्रस्ताव किसने रखा था? दल रहित, तो इसका राइट आंसर होगा option number A Jayaprakash Narayan ji. पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी संवैधानिक उपचारों का अधिकार को। सोलह नंबर क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा ने किस वर्ष में कामकाज प्रारंभ किया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 1946 को। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, संसद के केंद्रीय कक्ष में संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा 9 दिसंबर 1946 को।
नेक्स्ट अठारह नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, doctor Bhimrao Ambedkar ji. Next उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, एकात्मक सरकार में समस्त ताकत किसके हाथ में होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर होगा केंद्रीय सरकार के पास, ऑप्शन नंबर बी। बीस नंबर क्वेश्चन है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? अभी हम जस्ट बताएं इस क्वेश्चन का आंसर। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, doctor Bhimrao Ambedkar. इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, भारत में किस प्रकार का लोकतंत्र है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रतिनिधियों का, याद रखिएगा, जिसको हम लोग चुनते हैं, ऑप्शन नंबर सी। बाईस नंबर क्वेश्चन है, आंसर दिख ही जाता है आप लोगों को। बाईस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देश आधुनिक लोकतंत्र की स्थापना करने वाला पहला देश था? तो इसका राइट आंसर होगा अमेरिका। तेईस नंबर क्वेश्चन है, संविधान के उद्घाटन के लिए 26 जनवरी को चुना गया था, क्यों? क्योंकि 26 जनवरी कोई खास दिन होगा। तो इसका राइट आंसर होगा कांग्रेस ने इसे 1930 में स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया था। जी हाँ, 1930 में स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया था 26 जनवरी 1930 को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निर्माता किसे माना जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, Bhimrao Ambedkar को। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान डैश को अस्तित्व में आया। तो इसका राइट आंसर होगा 26 जनवरी 1950 को अस्तित्व में आया था। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, भारत के गणतंत्रीय दल की स्थापना किसने की? तो इसका राइट आंसर होगा option number C, doctor Bhimrao Ambedkar ji. सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, संविधान की मसौदा समिति के अध्यक्ष समक्ष प्रस्तावना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? संविधान की मसौदा समिति के समक्ष प्रस्तावना किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी?
तो इसका राइट आंसर होगा option number A Jawaharlal Nehru के द्वारा। नेक्स्ट 28 नंबर क्वेश्चन है, संविधान सभा में यह किसने कहा था कि सरकारी नीति के निर्देशक सिद्धांत किसी बैंक में देय उस चेक की तरह है जिसका भुगतान बैंक अपनी सुविधा अनुसार करता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number D K T Shah का। याद रखिएगा, जी हाँ, के टी शाह का। नेक्स्ट है 29 नंबर क्वेश्चन है, भारत में कैबिनेट मिशन किस लिए भेजा गया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, शक्ति के अंतरण के लिए एक संवैधानिक व्यवस्था निश्चित करने के लिए कैबिनेट मिशन को भेजा गया था 1946 में। नेक्स्ट 30 नंबर क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा किसने किसके कहने पर बनाई गई थी? जी हाँ, भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा option number D cabinet mission के द्वारा, उसी के कहने पर बनाया गया था। नेक्स्ट 31 नंबर क्वेश्चन है, भारत के संविधान का गठन डैश द्वारा किया गया था। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी विधानसभा द्वारा। 32 नंबर क्वेश्चन है, संविधान सभा ने राष्ट्रगान कब अपनाया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को अपनाया था। नेक्स्ट 33 नंबर क्वेश्चन है, प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया था? जी हाँ, प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी 1920 को। जी हाँ, 1920 को प्रथम केंद्रीय विधानसभा का गठन किया गया था। नेक्स्ट 34 नंबर क्वेश्चन है, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया उसके सदस्य कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित सदस्य थे। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विभिन्न प्रांतों की विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित सदस्य थे। नेक्स्ट 35 नंबर क्वेश्चन है, राजनीतिक स्वतंत्रता का अर्थ क्या होता है? जी हाँ, राजनीतिक स्वतंत्रता का अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लोगों की मुक्त राजनीतिक गतिविधियां। जी हाँ, राजनीतिक स्वतंत्रता का अर्थ होता है लोगों की मुक्त राजनीतिक गतिविधियां, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट 36 नंबर क्वेश्चन है, भारत पूर्ण संप्रभु लोकतांत्रिक गणतंत्र कब बना?
इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन में तो है ही नहीं, 26 जनवरी 1950 होना चाहिए इसका राइट आंसर। ऑप्शन में नहीं है इसीलिए इस क्वेश्चन को हम साइड रखते हैं। नेक्स्ट छत्तीस सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे? जी हाँ, प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे। तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Rajendra Prasad ji जो है प्रारूपण सदस्य, प्रारूपण समिति के सदस्य नहीं थे। जी हाँ, राजेंद्र प्रसाद। बाकी सभी थे, भीमराव अंबेडकर थे, हम्म, कृष्णा स्वामी जी थे, गोपालाचारी अयंगर भी थे, याद रखिएगा। नेक्स्ट अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस अधिनियम में भारत के शासन का क्षेत्रीय विभाजन किया गया था? जी हाँ, भारत के शासन का क्षेत्रीय विभाजन जो किया गया था किस अधिनियम में? तो इसका राइट आंसर होगा भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन को, याद रखिएगा, भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन। नेक्स्ट उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने पहले 1935 में संविधान सभा का सुझाव प्रस्तावित किया था? जी हाँ, 1935 में ही। तो इसका राइट आंसर होगा option number D, M N Roy, याद रखिए एम एन रॉय। नेक्स्ट चालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा केंद्र में द्विशासन प्रणाली शुरू की गई थी? केंद्र में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 1935। याद रखिएगा, केंद्र में जो हाँ द्विशासन प्रणाली शुरू हुई थी यह 1935 में शुरू की गई थी, 1935 के अधिनियम द्वारा, ये सॉरी 1935 के अधिनियम द्वारा, याद रखिएगा। नेक्स्ट इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का प्राधिकार स्रोत कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भारत के लोग। जी हाँ, भारतीय संविधान का प्राधिकार स्रोत कौन है? तो भारत के लोग हैं। नेक्स्ट बयालीस नंबर क्वेश्चन है, बंधुत्व का अर्थ क्या है? जी हाँ, बंधुत्व का अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भाईचारे की भावना। बंधुत्व का अर्थ होता है भाईचारे का भावना, याद रखिएगा। नेक्स्ट तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, भारत के संविधान का गठन डैश द्वारा किया गया था। जी हाँ, भारत के संविधान का गठन डैश द्वारा किया गया था, तो ऑप्शन इसका बी होगा विधानसभा द्वारा। नेक्स्ट आंसर दिख जाता है आप सभी को, हम कोशिश करेंगे आंसर ना दिखे। निम्नलिखित में संविधान मसौदे समिति के अध्यक्ष कौन थे? जी हाँ, निम्नलिखित में संविधान मसौदे समिति के अध्यक्ष कौन थे?
तो इसका राइट आंसर होगा option number C, doctor Bhimrao Ambedkar. जी हाँ, निम्नलिखित में संविधान मसौदे समिति के अध्यक्ष जो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे। नेक्स्ट 45 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, टोटल भाग जो हैं, सॉरी ये जो 25 हैं ये गलत है, 22 भाग हैं। भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो 22 भाग हैं। नेक्स्ट अड़तालीस नंबर, छियालीस नंबर क्वेश्चन है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, doctor Bhimrao Ambedkar ji जो थे ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई थी? जी हाँ, किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, भारत सरकार अधिनियम 1909। जी हाँ, भारत सरकार अधिनियम 1909 के तहत जो है, भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई थी। नेक्स्ट 48 नंबर क्वेश्चन है, संविधान सभा का सदस्य कौन नहीं था? जी हाँ, संविधान सभा का सदस्य कौन नहीं था? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Mahatma Gandhi ji ये संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। नेक्स्ट उनचास नंबर क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? भारत की संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, doctor Sachchidanand Sinha. ये वो अस्थायी अध्यक्ष थे, याद रखिएगा। और अस्थायी अध्यक्ष जो थे वो बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी हो गए थे। नेक्स्ट पचास नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में नगर पालिकाओं के बारे में बताया गया है? जी हाँ, नगर पालिकाओं के बारे में बताया गया, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, नाइन का ए में। जी हाँ, नाइन का ए में, नाइन का जो ए है उसमें भारतीय संविधान के नगर पालिकाओं के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है? भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, भाग एट। याद रखिएगा, भाग आठ जो है ये केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है, भाग आठ। नेक्स्ट बावन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया है?
तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, एक राज्यों का संघ। जी हाँ, भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया है? तो एक राज्यों का संघ। जी हाँ, राज्यों का संघ, हमारा भारत राज्यों का संघ है। नेक्स्ट है, भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से इसीलिए माना जाता है क्योंकि, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राजा अध्यक्ष का चुनाव होता है, इसलिए यह गणराज्य है, गणों का राज्य है, क्योंकि राजा अध्यक्ष जो हैं उनका चुनाव होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट चौवन नंबर क्वेश्चन है, दुनिया के निम्नलिखित में से किस देश से भारतीय संविधान में राजनीति के निर्देशक सिद्धांत की संकल्पना को अंगीकार किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इजी क्वेश्चन है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह, याद रखिएगा आप सब। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आयरलैंड। जी हाँ, आयरलैंड। नेक्स्ट पचपन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष सेकुलर शब्द निम्नलिखित में कब जोड़ा गया? कौन सा संविधान संशोधन द्वारा धर्मनिरपेक्ष? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, बयालीसवां संविधान संशोधन दो द्वारा जो है यह धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया था, बयालीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट है छप्पन नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, वयस्क मताधिकार। जी हाँ, वयस्क मताधिकार का उल्लेख नहीं किया गया है। बाकी तीनों का किया गया, न्याय का किया गया है, मातृत्व का किया गया, भातृत्व और स्थिति की समानता का भी। नेक्स्ट संतावन नंबर क्वेश्चन है, भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत क्या है? भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, हम लोग अर्थात जनता। जी हाँ, हम लोग ही भारत में राजनीतिक शक्ति का स्रोत हैं, क्योंकि हम सब वोट डालते हैं, इसी से राजनीतिक शक्ति का बढ़ाव होता है, हम लोग अर्थात जनता। नेक्स्ट अंठावन नंबर क्वेश्चन है, हमारे संविधान में मूल अधिकार कहाँ के संविधान द्वारा प्रेरित है? जी हाँ, मूल अधिकार, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त राज्य अमेरिका, क्योंकि संयुक्त राज्य अमेरिका से ही मूल अधिकार को लिया गया है, संयुक्त संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। नेक्स्ट है उनसठ नंबर क्वेश्चन है, भारत के संविधान का ढांचा तैयार करने के लिए हमने संघीय व्यवस्था की योजना किस देश से ली है? जी हाँ, संघीय का कोई भी शब्द आ गया तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी ही होगा इसका राइट आंसर, कनाडा। संघ जो है कनाडा से लिया गया है, संघीय शब्द याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसका व्यवस्था भी। नेक्स्ट सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान भारत का वर्णन किस रूप में करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारतीय संविधान भारत का वर्णन किस रूप में करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राज्यों के संघ के रूप में। जी हाँ, राज्यों के संघ के रूप में। नेक्स्ट इकसठ नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, डी होगा बारह। जी हाँ, भारतीय संविधान में जो है बारह अनुसूची है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बासठ नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, संघीय का। जी हाँ, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो है संघीय का प्रयोग नहीं किया गया है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं को शामिल किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बाईस भाषाओं को। जी हाँ, आठवीं अनुसूची में जो है बाईस भाषाओं को शामिल किया गया है। नेक्स्ट चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद थे? ये तो सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा उन्नीस तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। जी हाँ, अभी अप्रॉक्स में चार सौ अड़तालीस हैं। भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद थे? तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, संविधान की प्रस्तावना में भारत को क्या कहा गया है? संविधान की प्रस्तावना में भारत को क्या कहा गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सर्वसत्ताधारी, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य। याद रखिएगा, सर्वसत्ताधारी, सबों के सत्ताधारी, समाजवादी, याद रखिएगा, धर्मनिरपेक्ष, लोकतांत्रिक गणराज्य, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है छियासठ नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की संघ सूची में विषयों की संख्या कितनी है? भारतीय संविधान की संघ सूची में विषयों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, संतानवे, अर्थात नाइन्टी सेवन। भारतीय संविधान की संघ सूची में विषयों की संख्या संतानवे है। नेक्स्ट सड़सठ नंबर क्वेश्चन है, हमारे संविधान में राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत की अवधारणा कहाँ से, के संविधान से ली गई है? राजनीति के निर्देशक सिद्धांत, ये दोबारा क्वेश्चन आ गया, ऑप्शन नंबर डी आयरलैंड होगा। नेक्स्ट अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, हमारे संविधान की प्रस्तावना में कोई उल्लेख नहीं है, किसका कोई उल्लेख नहीं है?
ये भी दोबारा क्वेश्चन ही आया है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, वयस्क मताधिकार का। नेक्स्ट है उनहत्तर नंबर क्वेश्चन, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है कहाँ से? एकल नागरिकता, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इंग्लैंड, अर्थात ब्रिटेन, याद रखिए इंग्लैंड। नेक्स्ट सत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारत का संविधान भारत को कैसे वर्णित करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी राज्य संघ, क्योंकि हमारा भारत जो है ये है एक राज्यों का संघ है। भारत का संविधान भारत को जो वर्णित करता है राज्य संघ के द्वारा, याद रखिएगा। नेक्स्ट इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारत का संविधान देश को किस रूप में वर्णित करता है? तो वही आंसर होगा राज्यों का संघ, ऑप्शन नंबर ए। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान ने सुदृढ़ केंद्र के साथ संघीय प्रणाली कहाँ से ली है, ली गई है? संघीय प्रणाली आ गया तो वही होगा answer option number B Canada. Next तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारत का संविधान अपना प्राधिकार किससे प्राप्त करता है? भारत का संविधान अपना प्राधिकार जो अधिकार है किससे प्राप्त करता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी भारत की जनता से ही। भारत का संविधान अपना प्राधिकार जो प्राप्त करता है यह एक भारत की जनता से ही करता है। नेक्स्ट चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में न्यायिक समीक्षा का प्रावधान किस देश से लिया गया है? भारतीय संविधान में न्यायिक समीक्षा का प्रावधान किस देश से लिया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यूएसए से। जी हाँ, यूएसए से लिया गया है न्यायिक समीक्षा। नेक्स्ट पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, संविधान की उद्देशिका में समाजवादी और हाँ, निरपेक्ष शब्द किसके द्वारा जोड़ा गया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। जी हाँ, धर्मनिरपेक्ष भी जोड़ा गया इसी के द्वारा, याद रखिएगा बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। नेक्स्ट छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है? सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जी हाँ इंग्लैंड, याद रखिएगा सर्वसत्ता संपन्न संसद जो है, संसद का कुछ भी लिया गया है तो ये इंग्लैंड से, ये भी कोडिंग है, याद रखिएगा। नेक्स्ट सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? राष्ट्रपतियों द्वारा, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आयरलैंड। जी हाँ, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन जो नियम होता है, इसका जो नियम आयरलैंड से लिया गया है, आयरलैंड के संविधान से।
नेक्स्ट अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति की चुनाव प्रणाली किस देश से ली गई है? चुनाव प्रणाली जैसे ही आ गया तो इसका राइट आंसर होगा आयरलैंड। जी हाँ, राष्ट्रपति का चुनाव प्रणाली भी आयरलैंड से और राष्ट्रपति मनोनीत जो करेंगे, नामांकन करेंगे, ये भी आयरलैंड से। नेक्स्ट है 79 नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ऑस्ट्रेलिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रस्तावना के अनुसार परम शक्ति किसके हाथों में होती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जनता के पास परम शक्ति होती है। नेक्स्ट है, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली इसीलिए है क्योंकि, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी लोकसभा में मंत्रिपरिषद उत्तरदायी है। जी हाँ, लोकसभा में जो मंत्रिपरिषद है यह उत्तरदायी है, इसीलिए भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? निम्न में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सरकार का अध्यक्ष अध्यक्षात्मक रूप। जी सरकार का अध्यक्षात्मक रूप यह विशेषता नहीं है। याद रखिए, है क्या? सरकार का संसदीय रूप बिल्कुल है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता यह भी है, संघीय सरकार यह भी है। नेक्स्ट तिरासी नंबर क्वेश्चन है, भारत के संविधान में संघीय शब्द का प्रयोग कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, संविधान में कहीं भी संघीय शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। संघीय शब्द कहीं भी नहीं है संविधान में, याद रखिएगा। नेक्स्ट चौरासी नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद में यह घोषणा की गई है कि इंडिया अर्थात भारत क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यह एक राज्यों का संघ है, ना कि देश। याद रखिए, राज्यों का संघ। भारतीय संविधान कैसा है? जी हाँ, भारतीय संविधान कैसा है? तो इसका right answer option number B, अर्ध संघीय और संघीय वर्ग। याद रखिए, अर्ध संघीय है। भारतीय संविधान कैसा है? तो अर्ध संघीय है। नेक्स्ट छियासी नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान का हृदय और आत्मा कहा, किस अनुच्छेद को? तो सिंपल सा इसका राइट आंसर, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, अनुच्छेद बत्तीस होगा ऑप्शन नंबर डी। सतासी नंबर क्वेश्चन है, सामाजिक न्याय का अर्थ क्या होता है? जी हाँ, सामाजिक न्याय का अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जाति, नस्ल, रंग और लिंग आधारित सभी प्रकार का भेदभाव दूर होना चाहिए। यह एक सामाजिक न्याय का अर्थ है। जाति, नस्ल, रंग और लिंग आधारित सभी प्रकार का भेदभाव दूर होना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अठासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किसको धर्मनिरपेक्ष राज्य कहा जाएगा? निम्न में से किसको धर्मनिरपेक्ष राज्य कहा जाएगा?
तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, धर्मों के बीच भेदभाव न करने वाला राज्य। जी हाँ, धर्मों के बीच भेदभाव न करने वाले राज्य को ही धर्मनिरपेक्ष राज्य कहा जाएगा, ऐसा होना चाहिए। नेक्स्ट 89 नंबर क्वेश्चन है, संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर ए, प्रस्तावना में ही हम लोग देख सकते हैं। संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम प्रस्तावना में देख सकते हैं। नेक्स्ट नब्बे नंबर क्वेश्चन है, विधि का शासन की संकल्पना कहाँ की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेष विशिष्टता है? विधि का शासन की संकल्पना कहाँ की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेष विशिष्टता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए ब्रिटेन। याद रखिए ऑप्शन नंबर ए ब्रिटेन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, विधि का शासन ब्रिटेन से ही लिया गया है, विधि याद रखिएगा। भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होते जा रहे हैं। राज्यों का संघ, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट बिरानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस निर्णय में कहा गया है कि धर्मनिरपेक्षवाद और संघवाद भारतीय संविधान की मूल विशिष्टताएं हैं? तो ऑप्शन नंबर बी होगा एस आर बोम्मई मामला, एस आर बम्बई मामला, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस निर्णय में कहा गया है कि धर्मनिरपेक्षवाद और संघवाद भारतीय संविधान की मूल विशेषताएं हैं? एस आर बम्बई मामला, याद रखिए बम्बई। तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, आधारित लोकतंत्र किससे संबंधित है? आधारित लोकतंत्र किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी होगा। शक्तियों का हस्तांतरण, शक्तियों का विकेंद्रीकरण, पंचायती राज प्रणाली, उपयुक्त सभी, बिल्कुल उपयुक्त सभी होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, एक तंत्र का अर्थ क्या होता है? एक तंत्र, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका right answer option number C, मात्र एक व्यक्ति द्वारा निर-, निरंकुश शासन। एक तंत्र का अर्थ होता है मात्र एक व्यक्ति द्वारा निरंकुश शासन। पंचानवे नंबर क्वेश्चन है, सर्वजनीन सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार दर्शाता है कि भारत एक ऐसा देश है जो, ऑप्शन नंबर सी लोकतांत्रिक है। जी हाँ, सर्वजनीन सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार दर्शाता है कि भारत एक क्या है? लोकतांत्रिक गणराज्य है। लोकतांत्रिक याद रखिएगा। छियानवे नंबर क्वेश्चन है, लोकप्रिय प्रभुसत्ता क्या है? लोकप्रिय प्रभुसत्ता क्या है? तो इसका राइट आंसर का ऑप्शन नंबर डी, जनता का प्रभुत्व। लोकप्रिय प्रभुसत्ता क्या है? तो जनता का प्रभुत्व। नेक्स्ट संतानवे नंबर क्वेश्चन है, संवैधानिक राजसी का अर्थ क्या होता है? संवैधानिक राजसी का अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, संविधान द्वारा प्राप्त शक्ति के अनुसार राज्यों के द्वारा शक्तियों का प्रयोग। संविधान द्वारा प्राप्त शक्ति के अनुसार राज्यों के द्वारा शक्तियों का प्रयोग संवैधानिक राजसी का अर्थ होता है। नेक्स्ट 98 नंबर क्वेश्चन है, भारत के संसदीय रूप का विचार कहाँ से लिया गया है? भारत के संसदीय रूप का विचार कहाँ से लिया गया है? संसदीय तो अभी जस्ट बताएं संसद के बारे में कुछ भी रहेगा तो Britain, option number B. Next 99 number question है, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, किस देश में कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? तो इसका right answer option number D, अल्पतंत्र। जी हाँ, किस तंत्र में कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? तो अल्पतंत्र। और हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, उस देश का नाम बताएं जिसमें संशोधन के लिए प्रक्रियाओं के संवैधानिक सुविधाओं को भारत से उधार लिया गया था। उस देश का नाम बताएं जिसमें संशोधन के लिए प्रक्रियाओं की संवैधानिक सुविधाओं को भारत से उधार लिया गया था। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दक्षिण अफ्रीका। जी हाँ, दक्षिण अफ्रीका। और ये फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हुआ। सेकेंड पार्ट में हम 101 से 200 तक जाएंगे। इसी तरह पार्ट बाय पार्ट हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि एक ही पार्ट में कंप्लीट करेंगे तो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगा। ऐसे हम कोशिश करेंगे सभी पार्ट को ज्वाइंट करके एक पार्ट हम ऐसा बनाएं। चलिए हम मिलते हैं दूसरे वीडियो में। और आप लोग कैसे हैं? आशा है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अच्छा लगा वीडियो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you, bye bye.